कट्टरवादी संगठन पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया, जिसे PFI के नाम से भी जाना जाता है, तेजी से सक्रिय हुआ है। इंटेलिजेंस ने प्रदेश को इस संगठन से बड़ा खतरा बताया है। सिमी से कनेक्शन मिलने के बाद ये संगठन सुरक्षा एजेंसियों के रडार पर आ गया। सरकार तमाम इनपुट और एविडेंस के आधार पर अब इस संगठन पर बैन लगाने की तैयारी में है। वहीं सूत्रों के हवाले से खबर यह भी है कि एक स्पेशल टीम इस पूरे मामले की जांच और उस पर नजर रखे हुए है। प्रदेश में PFI के 650 से ज्यादा सदस्य सक्रिय हैं। ये तादाद तेजी से बढ़ रही है। इस संगठन को लेकर जब जांच की गई तो पता चला कि इससे जो इसके जो कनेक्शन है सिमी के साथ भी है। इस संगठन का इंदौर, उज्जैन, खंडवा, बुरहानपुर, रतलाम समेत प्रदेश में नेटवर्क फैला हुआ है। आपको बता दें कि भारत के अंदर सिमी नाम का जो ये संगठन है पहले से ही प्रतिबंधित है और ऐसे में आपको बता दें कि PFI का सिमी के साथ कनेक्शन एक बड़ा सवालिया निशान लगाता है और इसीलिए सुरक्षा एजेंसियों के रडार पर अब आ गया है PFI.
किसी भी देशद्रोही को कहीं भी संरक्षण नहीं दिया जाएगा और ये सुनिश्चित किया जाएगा कि इस देश के खिलाफ काम करने वाला व्यक्ति कहीं भी हो, कहाँ कहीं भी काम करता हो, उसको समाज में रहने का अधिकार नहीं है। और हमारी सरकार हर तरह की व्यवस्था कर, कर रही है और कोई भी ऐसा व्यक्ति होगा उसको बख्शा नहीं जाएगा।
और इस पूरी खबर पर हमारे साथ हमारे संवाददाता आकर्ष शर्मा जुड़ गए हैं, उनसे हम बात करेंगे। आकर्ष, सबसे पहला सवाल यही बनता है कि सिमी के साथ जो है कनेक्शन जो पाया गया है PFI का, और ऐसे में जो भी इसके कार्यकर्ता भी हैं, जो इसके संगठन से जुड़े हुए लोग भी हैं, वो भी 650 की तादाद में हैं। तो सुरक्षा एजेंसियों के सामने एक बहुत बड़ा अब चैलेंज है कि कैसे सबकी पहचान हो और इसको रोका जाए।
जी शाहिदा, बहुत बड़ा चैलेंज है, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा जिस तरीके से उज्जैन वाली जो घटना सामने आई थी जिसमें कथित तौर पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते हुए लोग दिखे थे, उसके बाद चूड़ी वाला जैसे ही मामला सामने आया था इंदौर में, उसके बाद से ही इंटेलिजेंस जो है वो नज़रें गड़ाए हुए थे कि देश विरोधी जो गति गतिविधियाँ जो लोग करते हैं, संगठन करते हैं, वो लोग मध्य प्रदेश की शांति को ना बिगाड़ सकें। यही कारण है कि जो इंटेलिजेंस नज़र बनाए हुई थी, उसके बाद पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया जो कट्टरवादी संगठन है वो नज़रों में आया। वहाँ उसके संगठन से जुड़े हुए लोग कहीं ना कहीं इंटेलिजेंस की नज़रों में आया और बताया जा रहा है करीब साढ़े छः सौ जो संगठन से जुड़े हुए लोग मध्य प्रदेश में सक्रिय हैं। और यदि मैं कहूँ इसको, ये केरल से निकला हुआ संगठन है, इस पर केरल में तो बैन है ही, इस पर जो पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया है इस पर आतंकवादी घटनाएं, दंगा फैलाने के आरोप पहले ही लग चुके हैं। और ये सिमी का बदला हुआ रूप इसको कहा जा रहा है मध्य प्रदेश में, क्योंकि सिमी पर मध्य प्रदेश में बैन है और पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया मध्य प्रदेश में दाखिल हो चुका है, इस तरीके के इनपुट मिल रहे हैं। लेकिन प्रदेश सरकार पूरी तरीके से सजग है। जिस तरीके सरकार के नुमाइंदों से बात करने की मैंने कोशिश की, सरकार के मंत्री से बात करने की कोशिश की कि जो इंटेलिजेंस जो इनपुट आया है काफ़ी संवेदनशील मामला है, ये मीडिया के सामने आम लोगों के सामने हम नहीं बता सकते हैं। लेकिन उन्होंने स्पष्ट ये जरूर कहा है कि यदि कोई भी मध्य प्रदेश की आबो हवा बिगाड़ने की कोशिश करेगा तो उसे बख्शा नहीं जाएगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही होता है कि Popular Front of India जो यदि मध्य प्रदेश में सक्रिय हो रहा है तो हम कह सकते हैं कि आने वाले समय में वो कोई बड़ी गतिविधियां, देश विरोधी गतिविधियां जरूर कर सकता है। इसलिए इंटेलिजेंस से लेकर सरकार को पैनी नजर रखने की जरूरत है, क्योंकि ये कोई गति, कोई घटना को अंजाम दे उससे पहले इसके जो सदस्य हैं उनको गिरफ्तार किया जा सके। साहिदा।
जी आकर्ष, आपका शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए। तो student Islamic movement of India यानी कि सिमी के साथ जो है कनेक्शन PFI का पाया गया है और ऐसे में ये रडार पे आ गया है। सुरक्षा एजेंसियों के हवाले से भी एक ये बहुत बड़ी सूचना है सामने आई है, क्योंकि प्रदेश में सिमी पहले से ही बैन है और ऐसे में PFI के सदस्यों की शिनाख्त करना, उसे ढूंढना भी एक चैलेंज बन जाएगा।